साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। rpsc first grade का जो first paper है, प्रथम श्रेणी व्याख्याता का जो प्रथम पेपर है, उसमें कौन सी बुक्स अपने को पढ़नी चाहिए, कौन सा मैटर कहाँ से पढ़ेंगे तो बेटर रहेगा, और मैंने कौन सा पढ़ा था, सबका अलग अलग तरीका हो सकता है पढ़ने का, पर मैं मेरे अनुभव के साथ में आपको ये बताऊंगा कि कौन सी बुक्स आपके लिए बढ़िया हो सकती हैं, कौन सी बुक आपको पढ़नी चाहिए। ये मेरा अनुभव है, मैं मेरे हिसाब से बता रहा हूँ। अगर आप किसी और बुक को या और किसी गाइड को प्रेफर करते हैं तो वो भी कोई नुकसान वाली बात नहीं है, आपको जो बेटर लगता है वो भी देख सकते हैं। पर मुझे क्या सही लगा और मैंने किससे सफलता पाई, उसके आधार पर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि first grade first paper में अपने को किस प्रकार से तैयारी करनी है और क्या अपने लिए ठीक हो सकती हैं चीज़ें। देखें, rpsc first grade first paper जो है उसमें 75 क्वेश्चन आते हैं और हर क्वेश्चन दो नंबर का होते हुए डेढ़ सौ नंबर का पेपर है। 300 नंबर का आपका सब्जेक्ट हो जाएगा विथ साइकोलॉजी। ऐसे करके 450 नंबर में आपको मार्क्स लेके आने हैं और 450 नंबर में से मेरिट बनने बनने वाली है। इन 75 प्रश्नों के अंदर बहुत सारी वेराइटी है। 75 प्रश्नों में आपको कई प्रकार की चीजें पढ़नी पड़ेंगी, बहुत सारे डाटा आपको तैयार करने पड़ेंगे, उनके लिए अलग अलग चीजें अपने को पढ़नी है। लेकिन एक चीज मैं आपको सबसे पहले ही बता दूं कि आपको जब तैयारी करनी है तो एक तो आपके पास में कोई भी गाइड हो, कोई भी गाइड ले लीजिए, एक लक्ष्य की आती है, पेनोरमा की आती है, और भी बहुत सारी गाइड जो आती हैं, अच्छी सी गाइड देख के लगभग गाइड मिल जाती है, सभी मैटर को मिलाकर एक ठीक गाइड, एक गाइड तो आपको लेनी है। उससे क्या है कि आपके पास में सारा मैटर एक साथ रहेगा, उसको पढ़ना भी है। गाइड के साथ में अगर आप कहीं कोचिंग आपने ज्वाइन कर रखी है तो वो भी गाइड का सा काम कर जाती है। भाई आपने कोचिंग ज्वाइन कर रखी है तो सारा मैटर वहीं पे कोचिंग में करवाते ही हैं। तो आपके आसपास में बहुत सारी जो कोचिंग होंगी उनमें किसी भी कोचिंग के आपको जो ठीक लगता है उन कोचिंग के अंदर आप एडमिशन ले सकते हैं। एक ये बात हो सकती है। कोचिंग में एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं, दूर दराज के कहीं और समस्या आ रही है, एक गाइड ले सकते हैं। तो गाइड और कोचिंग ये आपके चीज़ें दोनों या एक या अथवा में जो भी ठीक लगे आपको, ये चीज़ें आपके लिए प्राथमिकता होंगी कि गाइड भी आपके पास रहना चाहिए और फिर आप कोचिंग वगैरह देखते हैं तो दोनों संभव नहीं है। और फिर केवल बुक्स वगैरह से ऐसे सिलेक्टेड तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको कुछ सिलेक्शन दे देता हूं बुक्स का। फिर भी गाइड तो मैं कहता हूं आपके पास में होनी चाहिए, एक गाइड आप ले लीजिए, कोई भी गाइड है, जैसे मान लीजिए लक्ष्य है, पेनोरमा है, इनमें से कोई एक गाइड है या और भी कोई आपको जो बढ़िया लगती है गाइड, आप एक गाइड खरीद लीजिए। मैटर लगभग सेम ही मिलता है और अच्छा ही मिलता है। टॉपिक वाइज चलते हैं अपन। मैंने जो बताया कि पचहत्तर क्वेश्चनों के लिए कई प्रकार के टॉपिक हैं यहाँ पर, उन कई प्रकार के टॉपिकों को अपन एक एक को लेंगे और समझेंगे कि किस प्रकार के टॉपिक को अपने को कहां से तैयार करना है जो बेटर रहेगा। देखें, सबसे पहला जो पॉइंट है सिलेबस के अंदर वो क्या है, वो है राजस्थान का इतिहास।
दूसरा भारतीय इतिहास किस संदर्भ में ज्यादातर? भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में आपको ये पढ़ना है। अब देखो राजस्थान का इतिहास पढ़ना है, भारत का इतिहास पढ़ना है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन मैंने इसमें ये लेना है। अब एक आपके पास गाइड होगी होगी, ये मैंने बता दिया, एक तो आपको गाइड प्रेफर करनी है, एक आपके पास में गाइड हो जाएगी। दूसरा, इसको टॉपिक को तैयार करने के लिए एक तो मैं गाइड लिख देता हूं, गाइड प्लस बारहवीं क्लास की इतिहास की बुक आती है, बहुत ही बढ़िया बुक है और मैंने इसको बढ़िया पढ़ा था, और आरबीएससी माध्यम की बुक है। इस समय तो एनसीईआरटी चल गई होंगी, पर ये आरबीएससी माध्यम की बुक है, इस प्रकार की बुक है, ये आपको प्रेफर करनी है। भारत का इतिहास, अगर आपको बुक दिख रही है इजीली आप देख लीजिए, भारत का इतिहास है ये बुक है, इसमें इतिहास का काफी सारा मैटर दे रखा है, विशेषकर कौन सा, भारतीय इतिहास वाला, नाम भी दे रखा है भारत का इतिहास, तो भारतीय इतिहास वाला काफी सारा मैटर है इसके अंदर। भारतीय इतिहास में गाइड हो गई, प्लस अरविंद भास्कर सर की बुक आती है, अरविंद भास्कर सर की कोई भी बुक है, आर ए कंपटीशन है या फिर और भी first grade को लेकर इतिहास को लेकर अरविंद भास्कर बोलोगे तो इजीली दे देंगे। तो अरविंद भास्कर सर की बुक आती है राइटर की, ये आपको इन सबसे मैटर तैयार कर लेना है, राजस्थान का इतिहास, भारतीय इतिहास है, और ये बहुत महत्वपूर्ण पहलू है यहाँ पर, क्योंकि पंद्रह क्वेश्चन आएंगे इसके, और पंद्रह क्वेश्चन दो दो नंबर के हिसाब से देखा जाए तो तीस नंबर, डेढ़ सौ में से तीस नंबर अकेला इतिहास कवर कर रहे हैं। करीबन करीबन पंद्रह ही टॉपिक हैं, करीबन करीबन पंद्रह ही टॉपिक हैं, और हर एक टॉपिक से एक क्वेश्चन भी मान के चलें तो ऐसा मान के चलें, अब पतली सी बुक आएगी। अरविंद भास्कर की भी बुक जो आती है वो इस प्रकार से, जैसे ये देखो इतिहास की बुक अलग से दे रखी है, ये बुक है ना, आप खरीद सकते हैं, या और भी आपको कंपटीशन की बुक मिले, जैसे मान लो कि अरविंद भास्कर की और भी किसी नाम से आती हो, तो ये बुक मैंने पढ़ी है। आपके पास में अगर कोई और बुक है जो इतिहास में आपको ठीक लगती है, आप उसको प्रेफर कर सकते हैं, पर ये मैंने पढ़ी है और ये बुक अच्छी है। तो गाइड है ट्वेल्थ इतिहास की जो आरबीएससी की किताबें हैं और अरविंद भास्कर की ये जो बुक है, इन तीनों को आप लेके चलेंगे टॉपिक वाइज तो आपके पंद्रह के पंद्रह टॉपिक क्लियर हो जाएंगे और क्वेश्चन आपको लगभग मिल जाएंगे एग्जाम में। तीस नंबर का आपका मैटर यहाँ से तैयार किया जा सकता है। प्लस आपने अगर कोचिंग ज्वाइन कर रखी है तो वहां से तो मैटर लिखवाते ही हैं, तो वो आपके साथ में एडिशनल हो ही जाएगा। दो नंबर देखें, इतिहास करने के बाद में दूसरा दे रखा है मानसिक योग्यता परीक्षण, इसके अंदर फिर सांख्यिकी, सांख्यिकी तीन नंबर इसके अंदर आ जाएगा आपके गणित, माध्यमिक स्तर, और चार नंबर पे आ जाएगा आपके क्षेत्रमिति मेंसुरेशन। देखें ये चार टॉपिक है यहाँ पर, मानसिक योग्यता परीक्षण, सांख्यिकी, गणित, क्षेत्रमिति और देख लें यहाँ पर, और हिंदी और अंग्रेजी। इन सभी टॉपिकों के आपके पास में क्वेश्चन आने वाले हैं। कितने? इन सभी टॉपिकों से आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे बीस। तो बीस क्वेश्चनों को देखा जाए तो पांच क्वेश्चन हिंदी के आ जाते हैं, पांच क्वेश्चन अंग्रेजी के आ जाते हैं, दस, और बाकी ये जो चार टॉपिक बच गए हैं इनमें से कितने क्वेश्चन मिल जाएंगे? दस क्वेश्चन। कई कई बार क्या होता है, चार क्वेश्चन हिंदी के आ जाते हैं, चार क्वेश्चन अंग्रेजी अंग्रेजी के आ जाते हैं, आठ हो जाते हैं, और बाकी चार चार क्वेश्चन इन से तीन तीनों से आ जाते हैं। तो ऐसे करके चार चार के हिसाब से आ सकते हैं। लेकिन पिछली बार कैसा रहा, हिंदी के पांच, अंग्रेजी के पांच और बाकी में मैटर के अंदर दस क्वेश्चन आ गए। अब देखें यहाँ पर मानसिक योग्यता परीक्षण, आप जो भी गाइड लेके आओगे उसमें इजीली आप मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं। इजीली थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे बढ़िया से हो जाएंगे। दूसरा सांख्यिकी, सांख्यिकी में ज्यादा कुछ नहीं है, क्या है? डाटा का संग्रहण है, प्रस्तुतिकरण है और उनको ग्राफीय निरूपण है, सीधी सी है। उसके बाद में मीन, मोड और मीडियन, ज्यादा लंबा चौड़ा ही नहीं है मैटर, माध्य माध्यिका और बहुलक, इन सबको स्टैटिस्टिक्स का पढ़ना है। आपके पास में जो भी गाइड आएगी उस गाइड में मिल जाएगा, प्लस नौवीं और दसवीं की जो मैथ की किताब है वहां से मैटर मिल जाएगा आसानी से। और गणित का नौवीं और दसवीं की किताब को प्रेफर करना है। क्षेत्रमिति में भी नौवीं और दसवीं की किताब से ही काम चल जाएगा। कौन सी? आरबीएससी की बुक जो दो हज़ार अठारह उन्नीस के बाद दो साल चली थी, इन बुक को प्रेफर करना है। इनके अंदर आपकी मानसिक योग्यता हो जाएगा, सांख्यिकी हो जाएगी, गणित हो जाएगी और क्षेत्रमिति हो जाएगी। कहां पर? ये सब मैटर आरबीएससी की किताब से, प्लस आपकी गाइड पर्याप्त है। अब देखें कुछ लोग क्या करते हैं, इस मैटर को छोड़ते हैं कि सर मैथ नहीं आ रही है, स्टैटिस्टिक्स नहीं आ रही है। अरे भैया कई कई बार क्या होता है, इनमें बहुत सरल प्रश्न आते हैं और सरल प्रश्न के भी दो ही नंबर होते हैं। आपको अगर बहुत ज़्यादा डर लग रहा है मैथ से कि मैथ को तो मतलब मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मैथ में तो टच ही नहीं कर सकता, तो ही छोड़ो। बाकी अगर आपका विषय आर्ट के भी हो आप, अगर आप कला संकाय के भी हों, तो भी पूरी तरह से किसी भी टॉपिक को छोड़ना अच्छी बात नहीं है। आप उसको थोड़ा तो कम से कम समझिए, हो सकता है उससे कोई सरल प्रश्न आए, वो तो आप कर सकते हैं। हाँ, आपको ज़्यादा डर लग रहा है, उसमें ज़्यादा समय खराब हो रहा है, आप उसको समय कम कर सकते हैं, लेकिन उसकी कम से कम ऊपरी ऊपरी बातें जरूर पढ़नी है। ऐसा नहीं है कि आपने ना क्षेत्रमिति कई कई बार इसमें फॉर्मूला ही पूछ ले मान लो, या क्षेत्रमिति का सिंपल सा सवाल आ जाए, इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है, शंकु है, गोला है, घन है, घनाभ है, बेलन है, पांच तो चीज़ें हैं, उनके कम से कम फॉर्मूले रहेंगे तो सीधा सीधा सवाल तो कर सकते हैं। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएं तो सीधा सीधा सवाल तो इजीली हो सकता है। स्टैटिस्टिक्स के सांख्यिकी के इनमें बहुत छोटे छोटे प्रश्न आते हैं कई के बार, वो इजीली हो जाते हैं। गणित के अंदर भी जैसे माध्यमिक स्तर की बात करें तो जैसे मान लो कि पूर्ण संख्या है, पूर्णांक संख्या है, ये सब बहुत सारे जो हैं, अपरिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, इनके कई की बार प्राकृत संख्या है, इन सब के कई कई बार बहुत सरल क्वेश्चन आते हैं, वो कम से कम ना छूटे। सरल क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, अगर हार्ड आया तो वो सबका छूटेगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपने छोड़ दिया तो कोई समस्या नहीं है, ठीक है। ये वाली बात हो गई। इन सबको आप नौवीं दसवीं किताब से तैयार कर सकते हो, प्लस आपके पास एक गाइड होगी, उससे इजीली तैयार हो जाएगा। हिंदी के लिए मैं बात बता दूं, नौवीं से बारहवीं की किताब आती है, वो आपके लिए पर्याप्त है, उसमें से पढ़ लीजिए मैटर, और गाइड जो आपके पास है वो तो पढ़नी पढ़नी है, लेकिन फिर भी ये जो किताबें हैं ये आपको बढ़िया कर जाएगी काम। हिंदी, नवीन हिंदी नाम दे रखा है, व्याकरण और रचना, नौ दस ग्यारह बारह के लिए पाठ्य पुस्तक है, ये किताब आती है राजस्थान गवर्नमेंट की। इसमें आप इजीली आप क्या हो जाएगा, आपका हिंदी का मैटर तैयार हो जाएगा और क्वेश्चन भी यहीं से आ जाते हैं। नौवीं से बारहवीं के अंदर आपको काम क्या ले लेनी है, आरबीएससी की बुक है वो आपके पास में आ जाएगी काम, ठीक है। उसके बाद में अंग्रेजी है, अंग्रेजी के लिए जो भी आपके पास में गाइड है वो गाइड पर्याप्त होगी, प्लस गाइड के साथ साथ में लूसेंट की आप और ज़्यादा पढ़ना चाहो तो लूसेंट पढ़ सकते हो, पर बाकी गाइड भी पर्याप्त है। ये गाइड प्लस लूसेंट इसके लिए अंग्रेजी के लिए पर्याप्त हैं। गाइड में भी मैटर खूब होता है। अब कईयों को अंग्रेजी से भी एलर्जी है कि अंग्रेजी नहीं आती सर, कला संकाय वाले कई जो अंग्रेजी विषय से नहीं है वो छोड़ देते हैं अंग्रेजी को, छोड़ना नहीं है उसको भी। कई के बार बहुत सरल प्रश्न आते हैं, एक्टिव वॉइस है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, उसके बाद टेंसेज वगैरह हैं, उसके बाद प्रीपोजिशन वगैरह, इनके बहुत सरल सरल प्रश्न आते हैं। आपने कुछ सेलेक्टेड टॉपिक भी देखे, सरल प्रश्न आ गया तो कम से कम कर ही लोगे ना। एक्टिव वॉइस का प्रश्न आ गया, एक्टिव पैसिव का आ गया, उसके बाद में डायरेक्ट इनडायरेक्ट का आ गया, छोटे छोटे नियम है, छोटे छोटे सरल बातें हैं और आपके सिलेबस में दे रखी है तो आप पढ़ ही सकते हो। हाँ, बहुत ज़्यादा डर लग रहा है इंग्लिश से कि इंग्लिश कभी टच नहीं कर सकते, इंग्लिश के आसपास में नहीं जा सकते, तो एक अलग बात है, तब तो आप कुछ नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत भी आपको आता है तो आप इतना कर सकते हैं कि आपके पास में सरल जो प्रश्न आएगा वो छुटने के चांस कम हो जाएंगे। क्योंकि सरल प्रश्न के, फिर बता रहा हूँ, सरल प्रश्न के भी दो ही नंबर होते हैं। ऐसा नहीं कि सरल प्रश्न होता है उसके कम नंबर होते हैं, उसके भी दो ही नंबर होते हैं, पर वो उसकी कॉस्ट के अंदर बाकी चीज़ें नहीं छूटनी चाहिए। इसी तरह से अपने को तैयारी करनी है। तीसरा टॉपिक है आपके करंट अफेयर। करंट अफेयर में दो बातें ध्यान रखनी है, कब तक का पढ़ना है और किससे पढ़ना है। मैगजीन के तौर पे बात करें तो करंट अफेयर के लिए जो मैंने पढ़ी थी बुक वो क्रोनोलॉजी और एक मूमल भी आती है। इनका मंथली भी आता है, इसका दो महीने से भी आता है और आपके फिर छः महीने का या बारह महीने का भी आता है, वार्षिक अंक भी आता है, अर्धवार्षिक अंक भी आता है। तो आपको क्रोनोलॉजी और मूमल से करंट अफेयर तैयार करना है और क्या करना है, बारह महीने का तैयार करना है। एग्जाम मान लो एग्जाम हो, जैसे एक डेट बताऊं, जैसे मान लो एग्जाम होती है एक दिसंबर को, तो आपको नवंबर का, दिसंबर पंद्रह नवंबर से पहले का और एक साल तक का आपको क्या करना है, आंकड़ा तैयार करना। पंद्रह दिसंबर पहले वाले साल से लेकर अगले वाले साल के पंद्रह नवंबर तक का आपको एक साल का मैटर तैयार कर लेना है। तो इसके लिए क्या करें, अगर आपका तैयारी करने का मूड है, आप तैयारी बढ़िया करना चाहते हैं, तो first grade के लिए अभी से क्या कर लें, करंट अफेयर की बुक लाना शुरू कर दें, क्रोनोलॉजी, मूमल वगैरह अभी से लाना शुरू कर दें, उनको पढ़ने की आदत डालें, उनकी हेडिंग वगैरह पढ़ें। और पढ़ने के साथ साथ में क्या करें कि जैसे आप एक रजिस्टर डाल लें, और रजिस्टर में क्या कर सकते हैं, जैसे मैं आपको बताऊं, इस प्रकार से ये मैंने किया था, ये इस प्रकार से एक रजिस्टर डाला था, और रजिस्टर के अंदर क्या कर लिया था कि रजिस्टर के अंदर ये देखो टॉपिक बना लिए कि अपने जनगणना का टॉपिक है, ये मैंने सेंसस का लिख दिया था यहाँ पर। उसके बाद में आगे गए थे तो जैसे ये अंतरिक्ष कार्यक्रम, अंतरिक्ष कार्यक्रम क्या हुए थे, जो मैंने मूमल पढ़ी या जो मैंने क्रोनोलॉजी पढ़ी उसमें देखा कि कौन से जनवरी के अंदर कौन कौन से अंतरिक्ष कार्यक्रम हुए, मैंने एक पेज पे नोट कर लिया। उसके बाद में अगले टॉपिक पे चलोगे, कोई भी एक टॉपिक है, जैसे कौन कौन सी जो आपके चर्चित चर्चित पुस्तकें वो लेखक कौन कौन से हैं, ऐसा करके आपने एक टॉपिक डाल दिया। आपके पास में जो भी किताब आई, जो भी जनवरी का महीना आया, उसमें कौन कौन सी बुक्स हैं आपने नोट कर लिया। मतलब करंट अफेयर के जो भी आठ से दस टॉपिक हैं, उन टॉपिकों के अंदर पुरस्कार वाले का डाल दिया एक कॉलम। ऐसे करके आपके पास में खुद का करंट अफेयर अच्छा सा तैयार हो जाएगा। और भारत की प्रमुख घटनाएं हैं ये डाल दिया, राजस्थान की प्रमुख घटनाएं हैं, प्रमुख व्यक्तित्व कौन कौन हैं, कौन कौन से अंतरिक्ष अभियान हो रखे हैं, सेंसेक्स वगैरह क्या है, किताबें कौन कौन सी हैं, गेम में किस किस तरह के पुरस्कार मिले हुए हैं। ऐसे करके आप रजिस्टर डालते जाओ और रजिस्टर के अंदर नोट करते जाओ। और आपको हर महीने, जैसे मान लो कि अभी आप गए और मार्केट से आपने क्या लिया कि नवंबर की क्रोनोलॉजी ले ली, जो नवंबर की क्रोनोलॉजी लो उसको आप रजिस्टर में डाल लो कि नवंबर की क्रोनोलॉजी के अंदर ये तो प्रमुख व्यक्तित्व है, ये फिर क्या है, ये स्पोर्ट्स का जो क्वेश्चन आ सकते हैं, ये फिर आपके क्या हैं, पुरस्कार वाले हैं, ये किताबें वगैरह हैं। ऐसे एक रजिस्टर लेकर उसमें दस जगह दस दस टॉपिक डाल दो और उनमें जो भी क्रोनोलॉजी है उसमें मोटी मोटी बातें लिखते रहो और क्रोनोलॉजी के अंदर हाईलाइट भी करते रहो। ऐसा नहीं कर सकते तो कम से कम एक बार क्रोनोलॉजी लाकर उसको हाईलाइटर से बढ़िया बढ़िया चीज़ों को हाईलाइट करते करते उसको एक बार ढंग से पढ़ लो। ऐसा करंट अफेयर कुछ समय बाद में, क्योंकि वो चीज़ें बार बार में दिमाग आती है ना, करंट अफेयर की बार बार में जब आपके पास में सामने कोई चीज़ आएगी तो ईजिली क्या हो जाएगी, याद हो जाएगी, उसमें कोई समस्या आएगी नहीं। ठीक है, करंट अफेयर के क्वेश्चन हो गए। आगे देखें, चार नंबर पे है आपके सामान्य विज्ञान।
सामान्य विज्ञान है, जनरल साइंस है, उनके लिए देखो जनरल साइंस के अंदर आपको फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, इन सभी को पढ़ना पड़ता है। प्रश्न कितने आते हैं? प्रश्न आते हैं जनरल साइंस के पाँच और करंट अफेयर के आते हैं दस। दस गुणा दो, यहाँ पर बीस नंबर का करंट अफेयर आएगा और पाँच गुणा दो, दस नंबर का आपके जनरल साइंस आएगा। अब जनरल साइंस वाले में भी आर्ट के विद्यार्थी हैं ना, उसको छोड़ना चाहते हैं कि जनरल साइंस हमसे नहीं पढ़ी जाएगी, पर आपको कम से कम दसवीं तक विज्ञान पढ़ के आए हो आप, उससे भागिए मत, उससे डरिए मत, उसको पढ़ें। और पढ़ने के लिए और कोई तरीका नहीं है, सबसे बढ़िया तरीका बता दूं आपको, दसवीं की विज्ञान ले लीजिए और नौवीं की विज्ञान ले लीजिए। टॉपिक हैं उनको टिक कर लीजिए, टॉपिक हैं उन टॉपिकों को टिक कर लीजिए। आपकी इंडेक्स जो होगी उन इंडेक्स के अंदर टिक कर रखा है मैंने, उन इंडेक्स के अंदर आप टिक कर लीजिए कि कौन कौन से टॉपिक हैं आपको पढ़ने हैं। ये इंडेक्स है, इंडेक्स में टिक कर लीजिए, ये टॉपिक अपने सिलेबस में है, पूरी नहीं पढ़नी है। उसी तरह से फिर दसवीं किताब लोगे और दसवीं किताब है उसके अंदर जो इंडेक्स है उस इंडेक्स के अंदर आपको जो पढ़ना है उन टॉपिकों को क्या कर लीजिए आप टिक कर लीजिए। जैसे मैंने लिख रखा देखो, ये first grade first grade में थे, ये टॉपिक अपने को first grade first grade में पढ़ने हैं, बाकी सारी किताब नहीं पढ़नी है। अब इनको पढ़ते रहिए, किताब से पढ़ते रहिए, अपने सेल्फ के नोट्स बनाते रहिए, आपके पास जो गाइड है उससे पढ़ते रहिए, कोचिंग वगैरह कर रहे हो उससे पढ़ते रहिए, पर बुक तो बेस्ट है। नौवीं और दसवीं की विज्ञान से आपको इजीली, वो भी कौन सी आरबीएससी वाली बात करूं मैं, उन दो किताबों से आपको इजीली क्या मिल जाएगा, मैटर मिल जाएगा, जनरल साइंस के पूरे पांच के पांच क्वेश्चन मिल जाएंगे और आप आसानी से उनको कर पाओगे। फिजिक्स केमिस्ट्री के भी दिक्कत आएगी तो कम से कम बायोलॉजी के तो कर लोगे, दो से तीन परसेंट आते हैं, सरल प्रश्न नहीं छूटना चाहिए, साधारण सा प्रश्न आ जाता है कई बार वो छूट जाता है, उससे नंबर गायब हो जाते हैं, कम पड़ जाते हैं, उसको क्या करना है, नहीं छोड़ना है। उसके बाद में क्या आता है, पांच नंबर पर है भारतीय राजनीति, इंडियन पॉलिटिक्स है, उसको जो आप गाइड खरीदोगे उस गाइड के अंदर इजीली आपको बढ़िया मैटर मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आती है। कोचिंग वगैरह कर रखी है तो वहां करवा देते हैं। भारतीय पॉलिटिक्स, इंडियन जो राजनीति है, इंडियन पॉलिटिक्स है, उससे संबंधित पांच प्रश्न आपको इजीली गाइड से मिल जाएंगे। पांच गुणा दस, इसमें क्या पांच गुणा दो दस नंबर का हो जाए, हो जाएगा। इसमें क्या बात याद रखनी है, देखो एक विशेष बात बताऊं आपको, अगर मान लो जब एग्जाम हो रही हो उस समय को चुनाव का माहौल हो, जब एग्जाम हो रही हो उस समय को सुप्रीम कोर्ट में कोई चेंजेस आया हो, जिस समय कोई चुनाव हो रहा हो उस समय को लोकसभा राज्यसभा में कोई सदस्यों की संख्या बढ़ी हो, कोई लेटेस्ट उस समय न्यूज हो, तो क्या करते हैं वो करंट अफेयर को पॉलिटिक्स से जोड़ देते हैं। तो आपको जो करंट के मुद्दे, अब जैसे गाइड आप खरीद के लेके आओगे, गाइड जिस समय खरीदी थी मान लो उस समय लोकसभा में कौन था, और उसके बाद में मान लो साल भर में कोई परिवर्तन आ गया, कोई ना कोई चेंजेस हो गया, तो आपके पास में वो डाटा भी याद होना चाहिए। तो आप क्या करना, इलेक्शन कमीशन है, सुप्रीम कोर्ट है, जो आपके निर्वाचन वाले हैं, उन सबको क्या करना, आप नेट से भी देखते रहना कि सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान में कोई चेंजेस तो नहीं हुआ है।
कोई बहुत बड़ा अमेंडमेंट तो नहीं हुआ है, कोई किसी की नियुक्ति होती है, किसी को हटा दिया जाता है, ऐसी बातें हैं, वो आपको कोई मतलब सेवानिवृत्त हो जाता है, ये सब बात, बातें आपको क्या करनी है, याद रखनी है कि इस प्रकार से अपने को ये लेटेस्ट डाटा भी तैयार करना है। ठीक है, ये किसमें संबंधित है, भारतीय राजनीति से संबंधित है। क्या कि आपको पाँच से दो पाँच गुणा दो, दस नंबर के प्रश्न आपको पॉलिटिक्स गाइड और आपके लेटेस्ट डाटा से आपको तैयार करने हैं। छह नंबर पर बात करेंगे भूगोल, राजस्थान का, राजस्थान की ज्योग्राफी, इसके भी कितने प्रश्न आने हैं, पाँच दो। इसके लिए देखो बहुत सारी मार्केट में गाइड आती हैं, बहुत सारी कोचिंग वाले इजीली इसको करवाते हैं, बहुत सरल सा मैटर होता है और सरल सा मैटर होने के साथ साथ में बहुत सारे जो सेकंड ग्रेड वगैरह में है इनमें भी सब में आप पढ़ के आते हो तो थोड़ा बहुत ज्योग्राफी आपका इजीली पढ़ा होता है। फिर भी आप बेस्ट बुक के हिसाब से देखना चाहें तो बुक मार्केट में बहुत सारी हैं, सभी बढ़िया हैं। मैंने जो पढ़ी थी वो पढ़ी थी राजस्थान का भूगोल व आर्थिकी, ये आती है आपकी दृष्टि पब्लिकेशन की बुक आती है, बढ़िया बुक आती है, दृष्टि पब्लिकेशन की बुक आती है, इसको मैंने पढ़ा था। और इसके अलावा मार्केट में और भी ज्योग्राफी की तो इजीली बुक मिल जाएंगी आपको, और प्लस गाइड वगैरह में भी बढ़िया दिया हुआ होता है, और भी कई सारी बुक हैं, कई सारी कोचिंग वाले इजीली इसको करवाते हैं, तो आपको ये आसानी से भूगोल के पाँच परसेंट मिल जाएंगे। ठीक है, आगे देखें, भारतीय जो है वो गया, भूगोल हो गया। उसके बाद में लास्ट में है क्या, एजुकेशन मैनेजमेंट। ठीक है, शैक्षिक प्रबंधन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके पंद्रह प्रश्न आएंगे, दो दो नंबर के आएंगे और तीस नंबर आपको दे के जाएंगे। इसकी तैयारी में आपको दो बातें महत्वपूर्ण याद रखनी है। जो भी गाइड लेके आओ उन गाइडों में लेटेस्ट डाटा नहीं हो सकते, क्योंकि बहुत सारा परिवर्तन आ सकता है। तो गाइड जो होगी होगी, उसके बाद में एक बढ़िया बुक आती है राठ पब्लिकेशन की, मैंने पढ़ी थी वो राठ पब्लिकेशन की बुक है। उस पब्लिकेशन की बुक से आप क्या कर सकते हैं, तैयार कर सकते हैं एजुकेशन मैनेजमेंट को। लेकिन उस पर भी पूर्णतः निर्भर नहीं रहना, क्योंकि मान लो जिस समय आपके पास में बुक छपकर आती है उसके बाद में कोई अमेंडमेंट हो गया तो वो आपको तो डाटा लेटेस्ट याद रखने हैं। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल बताऊं कि जैसे मान लो केजीबीवी है, कस्तूरबा गांधी, ठीक है, उनके अंदर आपको कोई लेटेस्ट डाटा चेंज हो गए तो आपको क्या करना है, गूगल में जाना है और गूगल के अंदर के जी बी वी साइट पे लिखना है, आपको टाइप करना है गूगल में। जैसे टाइप करोगे आपको के जी बी वी की क्या हो पूरी साइट खुल जाएगी, और जैसे ही पूरी साइट खुल जाएगी कोई लेटेस्ट चेंजेस हुए हैं आप उनके अंदर नोट कर सकते हो, अपने रजिस्टर के अंदर नोट कर सकते हो। बी एस सी आर जैसे मान लो board of secondary education Rajasthan, इसको आपको पढ़ना है, आपने जो भी है गाइड से पढ़ लिया, आपने मोस्ट मोस्ट बातें उतार ली, ठीक है, उतारने या एसडीएमसी है, एसएमसी है, उसका गठन कैसे होता है, जैसे मिड डे मील वगैरह योजना है, जो लेटेस्ट चीज़ें हैं उन सबको आपको गाइड वगैरह के साथ साथ में किससे पढ़ना है, गाइड पढ़ने के साथ साथ में आपको नेट से भी पढ़ना है, तभी आपको लेटेस्ट डाटा है वो आपके तैयार हो सकते हैं, क्योंकि गाइड लेके आ गए उसमें कोई ना कोई बाद में अमेंडमेंट हुआ तो आपको पता नहीं चलेगा। इस प्रकार से ही हो गए। सभी बातों का सार ये निकल के आता है कि तीन बातें महत्वपूर्ण हैं। तीन बातें महत्वपूर्ण कौन कौन सी यहाँ पर, कि सबसे पहले तो आपको इतिहास, उसके बाद में आपको एजुकेशन मैनेजमेंट और उसके बाद में करंट अफेयर। इनकी तो आपको रीढ़ की हड्डी है आपके लिए, नंबर के लिए। इनको तो बहुत बढ़िया तैयार करना है, क्योंकि इतिहास के अंदर पंद्रह क्वेश्चन आएंगे, एजुकेशन मैनेजमेंट के पंद्रह क्वेश्चन आएंगे और करंट अफेयर के आपके पास में दस क्वेश्चन आने हैं। ऐसे करके टोटल पचहत्तर में से चालीस क्वेश्चन तो इन्हीं तीन ही टॉपिकों में से आने हैं, तीन ही किताबों में से आने हैं। तो आपको क्या करना है, इनको अभी से तैयार करना शुरू कर देना है। करंट अफेयर का अभी से पढ़ना शुरू कर दो, मूमल है, क्रोनोलॉजी है, वो लाना शुरू कर दो, उसको पढ़ना शुरू कर दो, उसके टॉपिक वाइज अपने रजिस्टर है उसके अंदर नोट्स बनाना शुरू कर दो। इतिहास है उसको गाइड वगैरह ले आओ, गाइड और लेटेस्ट वगैरह भी आ जाएंगी कुछ समय बाद में। और आपके मार्केट में और आपके आसपास में कोई अच्छी गाइड आती हो, हर समय अलग अलग मैटर भी निकल के आता है। जैसे पिछली जो भर्ती थी उससे पहले भर्ती के अंदर कुछ किताबें अब की बार और नई ऐड हो गई थी, इस बार भी नई ऐड हो जाएंगी, नई कोचिंगें भी खुलती हैं। तो जो बेस्ट लगता है आपको वो कर सकते हैं। मैंने कैसे तैयारी की थी ये मैंने अपना मार्गदर्शन बताया। जरूरी नहीं होता कि ये आपके ऊपर फिट बैठता है, आपका हो सकता है कोई और तरीका हो पढ़ने का और आपके पास कोई साधन हो तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा वीडियो बनाने का मकसद केवल आपको थोड़ा सा मार्गदर्शन देना है, बाकी ये कोई थोपना नहीं कि आप यही किताबें बेस्ट आती हैं और कोई बढ़िया नहीं आती। केवल गाइड ही बेस्ट आती है, कोचिंग बेस्ट नहीं होती, केवल कोचिंग बेस्ट होती है, गाइड ही बेस्ट नहीं होती। ये सब बातें जो हैं इन पे मैं कहीं नहीं जा रहा। सब चीज़ें अपने अपने जगह पर बहुत सारगर्भित होती हैं और बहुत अच्छी होती हैं, सबका अपना अपना महत्व होता है। तो इसके हिसाब से आप तैयारी करिए, बी पॉजिटिव, पॉजिटिव रहिए, खुद में कॉन्फिडेंस लाइए कि मेरे को तैयारी करनी है, साधन बहुत सारे मिल जाएंगे। सबसे पहले जगना आपको है, कोई और नहीं जगेगा। बाकी सब लोग आपकी सहायता कर सकते हैं, आपके एक पथ प्रदर्शक हो सकते हैं, लेकिन चलना आप ही को पड़ेगा। आपने अगर सोच लिया कि मेरे को करना है तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती, और आपने ही नहीं सोचा अभी तक तब तो दुनिया की कोई भी ताकत आपका सिलेक्शन नहीं करवा सकती। सबसे पहले आपको मानना पड़ेगा कि मेरे को सिलेक्शन लेना है, एक कारण पैदा करना पड़ेगा, और कारण आपके पास आ गया तो फिर अब निवारण करना है। निवारण क्या करना है, सिलेबस सेकंड का मैंने बता ही दिया था, सेकंड पेपर का, first paper का बता ही दिया आपको। बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं आजकल तो यूट्यूब चैनल पे आप देखो तो तमाम प्रकार के वीडियो बनाएंगे first grade की किस प्रकार तैयारी करें। जिन्होंने जिस तरह की तैयारी की वो अपने अपने हिसाब से अपनी रणनीति बताते हैं, सबकी बेस्ट होती है। उनके कंक्लूजन निकाल कर आपको जो ठीक लगे वो आप सेट कर सकते हैं। जरूरी नहीं होता कि ये चैनल बताए वही करना है आपको, बिल्कुल कतई नहीं करना। आपका जो मन करे, आपको जो सभी सारगर्भित बातें लगे उसके बाद में आपको कंक्लूजन निकाल लेना है। मैंने मेरे हिसाब से जो बताई है वो बेस्ट है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, शुभ रात्रि।